Hello guys, welcome to selection classes. आज जो हम लोग हैं फिफ्टीन अक्टूबर के करंट अफेयर के ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। और ये करंट अफेयर जो है जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम्स हैं सबके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो यदि आप चैनल पर नए तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बाजू में जो बेल आइकन उसको क्लिक कर दें, जिससे क्या हो कि आपको रेगुलर करंट अफेयर के नोटिफिकेशन जो है मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की करंट अफेयर्स की। तो फर्स्ट करंट अफेयर है कि बिहार के मंत्री विनोद कुमार सिंह का क्या हो गया है, निधन हो गया है। ठीक है, बिहार के अति पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के मंत्री विनोद कुमार सिंह का क्या हो गया, निधन हो गया। किसके कारण? कोविड नाइन्टीन के कारण। ठीक है, तो हाल में जो है बिहार के अति पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग के जो मंत्री हैं, ठीक है, कोविड नाइन्टीन के कारण उनका क्या हो गया, डेथ हो गया। वो कौन थे? वो थे विनोद कुमार सिंह। ठीक है, कौन थे? विनोद कुमार सिंह थे। वह उत्तरी बिहार के कटिहार जिले की प्राणपुर विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के विधायक थे। ठीक है, कहाँ से? कटिहार जिले जिले के प्राणपुर विधानसभा से। ठीक है, कहाँ से? प्राणपुर विधानसभा से। और इस निर्वाचन क्षेत्र में तीन बार वो क्या रह चुके हैं, विधायक चुने गए हैं। तो जिनकी उनकी क्या हो गई, कोविड नाइन्टीन के कारण उनकी क्या हो गई, डेथ हो गई है। तो याद रखना कि विनोद कुमार जिनकी हाल में डेथ हुई है वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? तो वो राजनीति क्षेत्र से जुड़े हुए थे। किससे जुड़े हुए थे? राजनीति क्षेत्र। ठीक है, किससे? राजनीति क्षेत्र से। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और वो कहाँ के मंत्री थे? बिहार के। चलिए नेक्स्ट करंट अफेयर पे चलते हैं। भारत सेना और महाराष्ट्र पुलिस ने भारत सेना और महाराष्ट्र पुलिस ने महाराष्ट्र के पुणे के लुल्ला नगर में आतंकवाद विरोधी अभ्यास सुरक्षा कवच का आयोजन किया गया। ठीक है, तो हाल में कौन से राज्य की पुलिस ने भारतीय सेना के साथ सुरक्षा कवच का आयोजन किया था? तो महाराष्ट्र पुलिस ने। ठीक है, किसने? महाराष्ट्र पुलिस ने। किसको लेकर? आतंकवादी विरोधी गतिविधियों को लेकर एक अभ्यास किया था, सुरक्षा कवच। इस अभ्यास का जो उद्देश्य था, पुणे में किसी भी आतंकवादी कार्रवाई का मुकाबला करने के लिए आतंकवादी विरोधी त्वरित प्रक्रिया टीम यानी anti terrorist quick reaction team को सक्रिय करने के लिए सेना और पुलिस दोनों की कवायद और प्रक्रियाओं में तालमेल बिठाना था। ठीक है, यानी कि भाई तुरंत एक्शन ले सके आतंकवाद के खिलाफ, तो इसके लिए anti terrorist quick reaction team को सक्रिय करने के लिए पुलिस और सेना के द्वारा, ठीक है, ये प्रक्रियाएं की गई, यानी सुरक्षा कवच का क्या किया गया, आयोजन किया गया।
इस अभ्यास में सेना के त्वरित प्रतिक्रियाओं टीमों, डॉग स्क्वाड और बम डिस्पोजल टीमों के साथ साथ आतंकवादी विरोधी दस्ते यानी एटीएस एटीएस और महाराष्ट्र पुलिस की त्वरित प्रतिक्रिया टीम ने भी हिस्सा लिया है। ठीक, किसने किसने इसमें हिस्सा लिया? त्वरित प्रतिक्रिया टीमों यानी quick reaction team, dog squad को भी रखा गया यहाँ पर, जो बम डिस्पोजल करने वाली टीम है उसको भी रखा गया, और आतंकवादी रोधी दस्ते यानी एटीएस को भी इसके अंदर क्या किया गया, शामिल किया गया, और साथ साथ में महाराष्ट्र पुलिस भी इसके अंदर शामिल थी। तो हाल में भारत सेना द्वारा, हाल में ही भारत सेना द्वारा सुरक्षा कवच, ठीक है, हाल में भारत सेना के द्वारा सुरक्षा कवच जो शुरू की गई थी, ठीक है, वो कहाँ की गई थी? पुणे में, ठीक है, कहाँ के? पुणे के लुल्ला नगर में, ठीक है, पुणे के कहाँ पर? लुल्ला नगर में, ठीक है, सुरक्षा कवच। तो ये सुरक्षा कवच किससे जुड़ा हुआ था? आतंकवाद विरोधी अभ्यास से जुड़ा हुआ था, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, चैनल को लाइक करें, वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, जिससे क्या हो सके कि दूसरों की भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो सके, ठीक है। और बेल आइकन क्लिक कर दें, इससे क्या हो कि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपनी साल 2021 की वार्षिक बैठक को 18 से 21 मई तक स्विट्जरलैंड की लूसर्न बर्गनस्टॉक में आयोजित करने की घोषणा की है। ठीक है, 2021 की जो वार्षिक बैठक थी जो 18 से 21 मई को होनी है, वो स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड के लूसर्न बर्गनस्टॉक में आयोजित करने की क्या की है, घोषणा की है। किसने? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने। ठीक है, तो 2021 की जो वार्षिक बैठक होने वाली है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की, वो कहाँ पर होगी? तो होगी स्विट्जरलैंड के लूसर्न बर्गनस्टॉक में होगी। कहाँ पर होगी? स्विट्जरलैंड के लूसर्न बर्गनस्टॉक में, जिसे जनवरी के अंत में इसके पारंपरिक स्थल स्की रिजॉर्ट टाउन दावोस में आयोजित किया जाना था। ठीक है, ये पहले कहाँ होने वाली थी? दावोस में आयोजित होने वाली थी। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इसकी जो जगह है, ठीक है, जो ये वार्षिक बैठक होने वाली थी, उस जगह में क्या कर दिया गया, परिवर्तन कर दिया गया। अब इसे जो है लूसर्न बर्गनस्टॉक में ट्रांसफ़र कर दिया गया। और लूसर्न बर्गनस्टॉक में होने वाली वार्षिक बैठक 2021 द ग्रेट रीसेट की थीम पर आयोजित की जाएगी। ठीक है, द ग्रेट रीसेट थीम पर क्या की जाएगी, आयोजन आयोजित की जाएगी।
इस बैठक में दुनिया की सबसे गंभीर चुनौतियों का सामना करने के लिए ज़रूरी समाधानों पर विचार विमर्श किया जाएगा, यानी कोविड नाइन्टीन को भी शामिल किया जाएगा, पर्यावरणीय आने वाले परिवर्तनों को भी शामिल किया जाएगा, ठीक है। अनेक प्रकार की ऐसी समस्याएँ जो आने वाले समय काफ़ी ज़्यादा बड़ी बन सकती है, तो उसे किस प्रकार समाधान किया जाए उसके ऊपर ये मीटिंग रखी जाएगी, ठीक है। प्लेस चेंज हो चुका था, पहले कहाँ होने वाली थी, पहले दावोस में होने वाला था, लेकिन अब लूसन बर्गन, बर्गन स्टॉक में आयोजित की जाएगी। अब थोड़ा स्टैटिक्स जी के देख लीजिए। विश्व आर्थिक मंच का जो मुख्यालय है, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? वो कोलान स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पर है? कोलान स्विट्जरलैंड में है, ठीक है। ये इसका मुख्यालय कोलोन स्विट्जरलैंड। विश्व आर्थिक मंच के जो संस्थापक हैं, यानी अध्यक्ष भी आप कह सकते हो, वो है क्लाउस श्वाब, ठीक है, क्लाउस श्वाब। और विश्व आर्थिक मंच की जो स्थापना की गई थी 1971 में की गई थी। नेक्स्ट करंट अफेयर देख लेते हैं। Online payment processing service, online payment processing service Amazon Pay ने अब जो है एक cab service provider technology company Uber ने भारत में डिजिटल भुगतान को प्रोत्साहित करने के लिए, यानी डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देने के लिए साझेदारी की। किसने किसने? उबेर ने और अमेजन पे ने, ठीक है। यह पार्टनरशिप अमेजन पे को उबर ऐप पर भुगतान विकल्प के रूप में जोड़ेगी, ठीक है। अमेजन पे पर एक ऑप्शन और आ जाएगा अब, कौन सा? उबर पे, ठीक है। वहाँ से आप क्या कर पाओगे, जो टैक्सी कंपनी है, ठीक है, सर्विस कैब कंपनी है जो कैब प्रोवाइड करती है उबर ऐप, ठीक है, जो कि आपको अमेजन पे पे एक ऑप्शन मिलेगा उबर ऐप का, ठीक है, उबर का, तो वहाँ पर जाकर आप क्या कर सकते हो, पेमेंट कर सकते हो। उबर टेक्नोलॉजी इंक के जो सीईओ हैं दारा खोस्रोशाही हैं, ठीक है, दारा खोस्रोशाही, ठीक है, ये उबर टेक्नोलॉजी इंक के सीईओ हैं। तो इसको थोड़ा याद रखने में, नाम याद रखने में दिक्कत हो तो आप इसे याद रख लीजिए, दारा खास शाही, ठीक है, ये याद रहेगा तो एमसीक्यू आएंगे तो आप आसानी से पहचान पाओगे। उबेर टेक्नोलॉजी इंक का जो मुख्यालय है वो है कैलिफोर्निया अमेरिका में, ठीक है, कहाँ है? कैलिफोर्निया अमेरिका में। तो याद रखना अमेजन पे ने हाल में किसी के साथ, किसके साथ डिजिटल, डिजिटल भुगतान के लिए साझेदारी की है, तो वो उबेर के साथ की है। किसके साथ की है? उबेर के साथ की है। चलिए अगली करंट अफेयर।
भारत पे ने ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है, भारत पे ने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में 11 क्रिकेट स्टार के साथ जो है अपने सबसे प्रभावी टीम अभियान टीम भारत पे को, को शुरू करने की घोषणा की है। तो हाल में जो है भारत पे ने ब्रांड एम्बेसडर के रूप में कितने क्रिकेटर्स को शामिल किया है? तो 11 क्रिकेटर स्टार्स को उसने क्या किया, शामिल किया है। ठीक है, अपने सबसे प्रभावी टीम टीवी अभियान टीम भारत पे को शुरू करने की घोषणा भी की है। इस टीवी सीरीज को जाने माने बॉलीवुड निर्देशक पुनीत मल्होत्रा द्वारा निर्देश, निर्देशित किया जाएगा और जो हम हैं टीम भारत पे, जो देश के हर दुकानदार के साथ हैं खड़े, का संदेश देता है। ठीक है, जो इसका एक आप थीम भी कह सकते हो कि हम हैं टीम भारत पे, जो देश के हर दुकानदार के साथ खड़े हैं और संदेश देता है। ठीक है, टीम भारत पे में रोहित शर्मा को रखा गया, जसप्रीत बुमराह हैं, के एल राहुल हैं, मोहम्मद शमी हैं, रविंद्र जडेजा, सुरेश रैना, श्रेयस अय्यर, पृथ्वी शॉ, संजू सैमसन, युजवेंद्र चहल और शुभम गिल। ठीक है, तो टीम सॉरी भारत पे ने ब्रांड एम्बेसडर में कितने क्रिकेटर्स, क्रिकेटर्स को शामिल किया है? तो 11 क्रिकेटर स्टार्स को शामिल किया है। और एक टीवी अभियान भी चला रहा है, कौन सा? टीम भारत पे के लिए। ठीक है, टीम भारत पे भी आप याद रख सकते हो 11 क्रिकेटर्स को क्या किया गया है, चूज किया गया है। और पुनीत मल्होत्रा जो है वो जो है निर्देशक करने वाले किसको? टीम भारत पे को। ठीक है, जिसकी थीम आपने पढ़ी ली है, हम हैं टीम भारत पे, जो देश के हर दुकानदार के साथ हैं खड़े। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं आगे। हाल में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 50 करोड़ तक के टर्न ओवर वाली कंपनियों के लिए, ठीक है, कितने करोड़? 50 करोड़ तक टर्न ओवर करने वाली कंपनियों के लिए बैंकों की अधिकतम, ठीक है, सकल खुदरा जोखिम सीमा को, ठीक है, बैंकों की अधिकतम जो है जोखिम सीमा को बढ़ाकर कितना कर दिया? 7.5 करोड़ रुपए कर दिया है। ठीक है, कितना कर दिया? 7.5 करोड़ रुपए कर दिया है। पहले ये जो सम, आ, सम, ठीक है, पहले यह सीमा जो थी 5 करोड़ रुपए तक थी। कितने करोड़? 5 करोड़ रुपए तक की थी। लेकिन इसके लिए एक शर्त है कि भाई टीम का जो कंपनी है उसका टर्नओवर कितना होना चाहिए? 50 करोड़ तक का टर्नओवर होना चाहिए। पहले ये जोखिम सीमा जो थी 5 करोड़ थी, लेकिन अब ये कितनी हो गई? 7.5 करोड़, लगभग लगभग 2.5 करोड़ का क्या किया गया, इजाफा किया गया है। ठीक है, कितना? 2.5 करोड़ का क्या किया गया, इजाफा किया गया है।
यह निर्णय छोटे व्यवसायों में ऋण प्रवाह बढ़ाने के लिए लिया गया है, ठीक है। छोटे व्यवसाय में लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोन ले सके, ठीक है, ऋण ऋण ले सके, तो इसके लिए ये किया गया है छोटे बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। आरबीआई के जो गवर्नर है वो क्या, कौन है? शक्तिकांत दास हैं, मुख्यालय मुंबई में है। और आरबीआई की जो स्थापना की गई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी, कहाँ पर? कोलकाता में। तो याद रखना, दिल्ली मत कर देना, मुंबई मत कर देना, आप कोलकाता में की गई थी सबसे पहले स्थापना। लेकिन वर्तमान समय जो आरबीआई का जो मुख्यालय है वो है मुंबई में, ठीक है। तो याद रखना भाई, जो साढ़े सात करोड़ की कंपनियों की अधिकतम सकल खुदरा जोखिम सीमा को कितना कर दिया? साढ़े पाँच करोड़ से बढ़ाकर कितना कर दिया? साढ़े सात करोड़ कर दिया है। हाल में जो है नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर बाला साहेब विखे पाटिल की आत्मकथा का विमोचन किया है, ठीक है। तो हाल में जो प्रधानमंत्री ने किस व्यक्ति के आत्मकथा का विमोचन किया है? तो है केंद्रीय, पूर्व केंद्रीय मंत्री बाला साहेब विखे पाटिल, ठीक है। कौन? बाला साहेब विखे पाटिल की आत्मकथा का क्या किया है? विमोचन किया है। डॉक्टर पाटिल की आत्मकथा का शीर्षक जो था देह विचवा करणी है, ठीक है। जो उसका मेन शीर्षक था वो क्या था? देह विचवा करणी, जिसका अर्थ है अपना जीवन किसी नेक काम के लिए समर्पित कर देना, ठीक है। जो देह विचवा करने का जो अर्थ बताया गया वो है अपना जीवन किसी नेक काम के लिए क्या कर देना? समर्पित कर देना। डॉक्टर पाटिल कई बार लोकसभा के सदस्य भी रहे हैं और उनका साल 2016 में चौरासी वर्ष की उम्र में क्या हो गया था? निधन हो गया था। इसके अलावा प्रधानमंत्री ने प्रवर रूरल शिक्षा सोसाइटी, ठीक है, कौन? प्रवर रूरल शिक्षा सोसाइटी का नाम भी बदल दिया और उसका नाम रख दिया है लोकनेते, लोकनेते, ये, ये लोकनेते नहीं है, प्रिंटिंग थोड़ी मिस्टेक है, लोकनेता डॉक्टर बाला साहेब विखे पाटिल प्रवर रूरल एजुकेशन सोसाइटी, ठीक है, ये नाम रख दिया है। तो हाँ, याद रखना, ये प्रवर रूरल शिक्षा सोसाइटी का नाम बदलकर प्रधानमंत्री ने क्या रख दिया है? तो लोकनेता डॉक्टर बाला साहेब, ठीक है, लोकनेता डॉक्टर बाला साहेब विखे पाटिल प्रवर रूरल एजुकेशन सोसाइटी। इस सोसाइटी की स्थापना अहमदनगर के लोनी जिले में ग्रामीण लोगों को विश्व स्तर पर शिक्षा प्रदान करने और बालिकाओं को बालिकाओं को सशक्त बनाने के उद्देश्य से की गई थी, ठीक है। किस लिए स्टार्ट भाई, किस लिए शुरू की गई थी, कहाँ पर शुरू की गई थी और इस सोसाइटी की जो स्थापना वो कहाँ पर की गई थी? तो ये अहमदनगर के लोनी जिले में, ठीक है, कहाँ पर? अहमदनगर के लोनी जिले में, ठीक है। मेन टारगेट था इसको कि भाई एजुकेशन को बढ़ावा देना, ठीक है, तो ना, नाम याद रखना कि हाल में प्रधानमंत्री मोदी जी ने किसकी आत्मकथा का विमोचन किया है, तो केंद्रीय मंत्री डॉक्टर बाला साहेब विखे पाटिल का। और एक रूरल सोसाइटी का नाम, शिक्षा रूरल सोसाइटी का नाम बदल के क्या लग दिया है, रख दिया है, लोक नेता डॉक्टर बाला साहेब विखे पाटिल। चलिए नेक्स्ट हमारी जो करंट अफेयर है, वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की रिपोर्ट के अनुसार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी मॉनेटरी फंड ने भारतीय अर्थव्यवस्था के वित्त वर्ष 2020 और 21 के लिए एक पूर्व अनुमान जारी किया है, वो भी कोविड को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, जिसमें क्या बताया गया भाई लगातार कोविड क्या हो रहे भारत में बढ़ रहे हैं, तो इन्होंने एक अनुमान लगाया कि भारत की जो इकोनॉमिक रेट है, वृद्धि रेट है, आर्थिक विकास की दर है, वो माइनस चार पॉइंट पाँच से बढ़ाकर कितना कर दिया है, माइनस दस पॉइंट तीन, यानी एक तरीके से इकोनॉमिक आने वाले समय में भारत की गिरने वाली है, ऐसा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का कहना है, एक अनुमान उन्होंने लगाया। आईएमएफ ने 2021 और 22 के लिए यानी आने वाले वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी तेजी से बढ़, तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था में स्थिति पाकर 8.8% की दर से बढ़ने की अनुमान भी जताया। यानी कि 20-21 के लिए जो रखा है वो रखा है माइनस दस पॉइंट तीन, और आने वाला 2021 और 22, ठीक है, 21 और 22 वित्त वर्ष के लिए इन्होंने रखा है क्या, 21 और 22 के लिए इन्होंने रखा 8.8%। ठीक है, ये जो है 21 और 22 वित्त वर्ष के लिए रखा है। आईएमएफ का जो मुख्यालय है वो है वॉशिंगटन डीसी यूएसए, और आईएमएफ के जो प्रबंधक निदेशक यानी अध्यक्ष कहोगे आप क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। ठीक है, कौन? क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। और आईएमएफ के अर्थशास्त्री गीता गोपीनाथ, ये 2018 के आसपास अपॉइंट की गई थी और काफ़ी ज़्यादा करंट अफेयर में चर्चा में भी रही थी। तो चलिए अब आगे करंट अफेयर पे चलते हैं। World standards day of sorry world standards day अथवा इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स डे आप कहूँ, विश्व मानक दिवस या अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस हर साल जो है कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्या वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे या इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स डे कहूँ, विश्व मानक दिवस कहो या अंतर्राष्ट्रीय मानक दिवस कहूँ, ठीक है, कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो याद रखना विश्व मानक दिवस, मानक दिवस जो है कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 अक्टूबर को।
इसका जो मेन लक्ष्य है, जो मेन उद्देश्य है, जो उपभोक्ता है यानी ग्राहक हैं, नियामकों, उद्योगों के बीच वैश्विक अर्थव्यवस्था की मानकीकरण के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना। विश्व मानक दिवस 2020 की जो थीम है वो है protecting the planet with standards. ठीक है, याद रखना दोनों ही, protecting the planet with standard. ये कौन है? विश्व मानक दिवस की क्या है? थीम है। ठीक है, याद रखना protecting the planet with standards की जो थीम है वो कौन सी है? वो सॉरी, वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे की जो थीम है protecting the planet with standards. ये कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। और चलिए थोड़ा और देख लेते हैं करंट अफेयर। और ये करंट अफेयर अंतर्राष्ट्रीय स्तर की और सबसे बड़ी करंट अफेयर आप कह सकते हो कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है, financial action task force F A T F ने एशिया पैसिफिक ग्रुप ने पाकिस्तान को अपनी अनहेंस्ड फॉलोअप की सूची में रखा है। कहाँ पे रखा है? अनहेंस्ड फॉलोअप की सूची में रखा है। किसने? एशिया पैसिफिक ग्रुप ने, ठीक है, किसने? एशिया पैसिफिक ग्रुप ने क्या किया है? पाकिस्तान को अनहेंस्ड फॉलोअप सूची में रखा है। इस संगठन ने पाकिस्तान की वर्तमान स्थिति रेगुलर फॉलोअप को घटाकर जो है अनहेंस्ड फॉलोअप कर दिया है। अनहेंस्ड फॉलोअप का अर्थ होता है कि उस देश को अनुपालन की अपनी मासिक report financial action task force को सौंपनी होगी। यानी कि भाई जो भी फाइनेंशियल रिपोर्ट होगी, ठीक है, वो अब किसको देनी पड़ेगी? एफ ए टी एफ को देनी पड़ेगी, ताकि एफ ए टी एफ जांच कर सके कि भाई जो, अ, पैसे, जो आर्थिक मदद पाकिस्तान को दी जाती है तो पाकिस्तान उन पैसों का करता क्या है। ठीक है, इसलिए थोड़ा एक पोजीशन डाउन कर दिया गया है। रेगुलर फॉलोअप से उठाकर पाकिस्तान को अब अनहेंस्ड फॉलोअप की सूची में रख दिया है। ए टी एफ ने एशिया प्र-, एशिया प्रशांत समूह ने पाकिस्तान के आपसी मूल्यांकन पर अनहेंस्ड फॉलोअप नामक की एक रिपोर्ट प्रस्तुत की। इस रिपोर्ट में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा पा-, पाया गया कि पाकिस्तान की आतंकवादी प्रणाली और आर्थिक रूप से धन संशोधन विरोधी लड़ाई का मुकाबला करने में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की 40 सिफारिशों में केवल 2 का अनुपालन ही किया गया। ठीक है कि भाई आप आतंकवाद के खिलाफ जो, अ, आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए जो आपको पैसे दिए जाते हैं, 40 शर्तें रखी गई थी, मात्र पाकिस्तान ने उसमें से 2 ही शर्तों का क्या किया, अनुपालन किया। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं ज़रूरी भी था कि आप जो आर्थिक मदद जो आपको दी जाती है आतंकवादी गतिविधियों को रोकने के लिए, कंट्री डेवलपमेंट के लिए, लेकिन उसका पैसा आप आतंकवाद को बढ़ावा देने के लिए करें, तो इसकी जांच करने के लिए जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने उसको जो है रेगुलर फॉलोअप्स की सूची से हटाकर अनहेंस्ड फॉलोअप्स की सूची में रखा है। तो ये जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है कि हाल में किस देश को जो है रेगुलर फॉलोअप की सूची से हटाकर अनहेंस्ड फॉलोअप की सूची में रख दिया गया है? तो वो है पाकिस्तान। ठीक है, कौन है वो? पाकिस्तान देश है। ठीक है, तो ये सिर्फ इतना ही आपको याद रखना है कि भाई किस देश को जो है अनहेंस्ड फॉलोअप की सूची से हटाकर रेगुलर फॉलोअप की सूची में रख दिया गया है, तो वो है पाकिस्तान। एटीएफ का जो मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। एफएटीएफ, ठीक है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो स्थापना की गई थी 1989 में की गई थी। और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान और राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी और पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद। तो दोस्तों आज के लिए जितनी भी इंपॉर्टेंट CURRENT AFFAIRS थी वो मैंने करा दी है। I hope आपको वीडियो पसंद आई है और चैनल थोड़ा नया है तो सपोर्ट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और अच्छे खासे लाइक वीडियो पर आने लग जाएंगे तो हम आपको मंथली CURRENT AFFAIRS भी प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, एमसीक्यू टाइप में या वन लाइनर के टाइप में हम आपको ये देने वाले हैं। डिटेल CURRENT AFFAIRS तो मैं डे बाय डे करा ही रहा हूँ, लेकिन रिवाइज़ के लिए जो मंथली रिवाइज़ होता है, ठीक है, उसके लिए हम लोग, अ, क्वेश्चन लेके आएंगे। लेकिन उससे पहले आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबा दें, जिससे क्या हो कि हम आपको भी नोटिफिकेशन मिलती रहे और हमारा कॉन्फिडेंस भी जो है लगातार बढ़ता रहे और हम वीडियो बनाने के लिए थोड़े क्या रहें, उत्सुक रहें कि भाई स्टूडेंट्स लोग वीडियो शेयर कर रहे हैं, हमारे चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं, तो हमें कहीं ना कहीं और भी अच्छे स्टैंडर्ड्स की चीज़ें उन्हें देनी चाहिए। ठीक है, जैसा हमने पढ़ा है कि विश्व स्टैंडर्ड्स दिवस यानी वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो 14 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, तो चलिए गुड बाय, टेक केयर, मिलते हैं अब कल।